अस्पताल में कर्मचारी मरेश को दवा देने से इनकार कर रहा था जिसके कारण मरेश के परिजनों में मायूशे दिख रही थी लेकिन असे बीच कुछ परिजन काफी नाराज हो गए फिर क्या था और अंगबाद सदर अस्पताल के दवा खानी में हंगामा के इस्थिती बन गई और दवा लेने आये मरेश के परिजन दवा देने वालों को पीटने पर उतारू हो गए जिसके बाद इस्थिती बिगड़ते देख दवा काउंटर में बैठी कर्मी भाग खड़े हुए जिसको लेकर मरेश के परिजन आक्रोशित हो गए फिर काफी देर तक अफरत तफरी मची रही बताया जा रहा है कि सदर अस्पताल में अभी जिले की एक नर्सिंग इंस्टूट के छात्र छात्रा ट्रेनिंग के तोर पर अपनी सिवाई दे रही है ऐसे इस्थिती में दवा काउंटर पर बैठे नव प्रस्विक्षित छात्रों को चिकित्चा के लिखे पुर्जे समझ में नहीं आ रही है यही कारण है कि दवा लेने आएं लोगों को पूरी दवाई नहीं मिल पा रही है जिसको लेकर लोग आक्रोशित होकर कर्मियों पर क्रोधित हो जा रही है वही दवा बाट रहे एक नव प्रस्विक्षित कर्मचारी ने बताया कि यहां हम लोग सीखने आएं और चिकित्चक के पुर्जे ऐसे आ रही है जो पता ही नहीं चल पा रहा है पूछने पर चिकित्चक भड़क जा रहे हैं परिशानी समझने के लिए कोई तयार नहीं और अंगबाद से बोलता भी हारक रिपोर्ट आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं अगर अभी तक अपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें साथी अगर आप यह वीडियो फेस्बूक के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें हम लोगों समझ में नहीं आ रहा है हम लोगों समझ में नहीं आ रहा है एक बार गए तो बता है तो हम कह दिये फिर वो इससाब पूर्जा आया हम लड़कन जो आ रहा था बंगई कर रहा है क्या है